Hello friends, one point solution channel में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे SSC MTS के बारे में। इसकी सारी डिटेल्स हम इस video में देखेंगे, इसके एम टी एस के नोटिफिकेशन से लेकर Selection process तक। इसमें जो मैं टॉपिक कवर करने वाली हूँ वो रहने वाले हैं एम टी एस का notification, procedure क्या रहने वाला है, Age Limit क्या रहेगी, Education Qualifications क्या रहेंगी, Eligibility criteria क्या रहेगा, Application process क्या रहने वाली है और Selection process क्या होगी। तो आइए शुरुआत करते हैं हम अपने नोटिस के साथ। टू मार्च को फॉर्म आउट हो चुके हैं। लास्ट डेट रहेगी आपकी अप्लाई करने की थर्टी अप्रैल। टू मई तक आप फ़ीस सबमिट कर सकते हैं जो आपने ऑनलाइन किया है। अगर आपने ऑनलाइन नहीं हो पाया किसी भी रीज़न से तो आप थर्ड मई तक ऑफलाइन भी सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जो है एक बीच में five to nine, five May to nine में आपको टाइम मिला हुआ है। अगर आपने गलती से कुछ भी गलत कर दिया है, बाय मिस्टेकनली आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, कुछ भी है, तो आप जो है अपना करेक्शन करवा सकते हैं इस ड्यूरेशन के बीच में। जुलाई में मोस्ट प्रोबेबली एग्ज़ाम हो जाएँगे, डेट अभी नहीं आई है। तो ये आपका जो है ये सारा रहेगा आपका, आपका किस किस डेट को जो है क्या क्या करना है। तो आप प्लीज़ इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिए, because ये आपके बहुत काम आने वाला है। ये डेट आप चेंज नहीं कर सकते हैं, स्किप नहीं कर सकते हैं, तो इस पर फोकस्ड रहना। इसके बाद हम बात करते हैं फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस क्या रहने वाली है। इसमें दो स्टेप्स हैं फॉर्म फिलिंग के। एक रहेगा आपका कि आप जो है एसएससी के साथ रजिस्टर कीजिए, दूसरा रहेगा कि आप उसके बाद रजिस्ट्रेशन के बाद अगर आपने पहले से कर रखा है तो आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपने नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन के बाद आपको अप्लाई करना रहेगा। इन दोनों की ही सेपरेट video बनेगी, क्योंकि जो है सिर्फ वर्डिंग से समझा के पॉसिबल नहीं है। मैं आपको पूरी प्रोसेस जो है करके दिखाऊंगी, वहाँ पे आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा और ईजीली अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं Age Limit क्या रहने वाली है। तो डिफरेंट कैटेगरीज़ के according different age limit set की है, जो कि हर एक गवर्नमेंट जॉब या कोई भी जॉब एग्ज़ाम के लिए मांगते हैं। जो मिनिमम एज रहने वाली है वो आपकी रहने वाली है एटीन ईयर्स, और जो मैक्सिमम एज है वो twenty five to thirty five vary करेगी कैटेगरी के अकॉर्डिंग। आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आप उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप अगर उस एज के अंदर फॉल करते हैं तो आप जो है एम टी एस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप जो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपका जो भी कैटेगरी रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपको आइडिया तो हो ही जाएगा, तो आप अप्लाई कर दीजिए। इसके बाद हम बात करते हैं कि जो Education Qualifications है, ये आपकी शैक्षणिक क्षमता क्या होनी चाहिए, तो वो रहने वाली है दसवीं पास, और इसमें आपको दसवीं के समकक्ष जो आपने डिप्लोमा या जो भी किया हो, अगर उसके आप इक्वल कोई भी आपने कोर्स परस्यू किया है तो आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा बड़ी कुछ क्वालिफिकेशंस नहीं मांगी है, तो ईजी टू अप्लाई है, मोस्ट ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट रहेगा, वो रहेगा हमारा Eligibility criteria क्या रहने वाला है। तो इसमें नेशनलिटी ऑफ़ इंडिया मांगी है, आप इंडिया के सिटीज़न हो, आपकी एज प्रॉपर हो, और इसमें कुछ और भी पॉइंट्स हैं, जैसे कि अगर आपने श्रीलंका, बर्मा, पाकिस्तान, केन्या इन कंट्रीज़ से बिलोंग करते हैं और आपने इंडिया परमानेंट सेटल होने का सोच लिया है तो आप S S C M T S के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे कि इसमें है कि जो लोग इंडिया में 1962 से पहले आ गए हैं, वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऐसा बहुत ज़्यादा कोई स्ट्रिक्ट डिमांड्स नहीं है, बस आप इंडिया के सिटीज़न होने चाहिए। Application Fees की बात करें तो हम बहुत ज़्यादा फ़ीस नहीं है, ये सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ है जनरल कैटेगरी के लिए। रिजर्व कैटेगरी और फीमेल कैंडिडेट के लिए फ़ीस कोई नहीं है। तो ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहने वाला है, जितने भी रिजर्व कैटेगरी के लोग हैं या फीमेल कैंडिडेट्स हैं, वो चाहे वो एक अटैम्प्ट के लिए भी इसे ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि फ़ीस यहाँ पे कोई है नहीं। और आप अगर सिलेक्शन हो जाता है तो वेल एंड गुड। जो हमारा लास्ट पॉइंट है वो है Selection process क्या रहने वाली है। इसमें सारी पोस्ट के लिए टू स्टेप्स रहेंगे और बाकी एक हवलदार की पोस्ट के लिए आपको थ्री स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। फर्स्ट आपके एग्ज़ाम रहेगा जो कि MCQ based computer online exam रहेगा। इसके बाद अगर आप हवलदार के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पे फ़िज़िकल टेस्ट भी देना पड़ेगा। अगर आप हवलदार के लिए अप्लाई अप्लाई नहीं करते हैं तो नेक्स्ट टेस्ट आपका जो रहेगा वो एमटीएस का रहेगा।